inkhabar में आपका स्वागत है। साल 2024 के पहले सूर्य ग्रहण को लेकर के पूरी दुनिया, खास तौर से उत्तरी अमेरिका में खासा क्रेज रहा। आखिरकार ऐसा होता भी क्यों नहीं, क्योंकि 400 साल बाद ये पूर्ण सूर्य ग्रहण वहां पर देखा गया था। इस अवसर पर जश्न मनाने के लिए अमेरिकियों ने अलग-अलग इंतजाम किए थे। 400 जोड़ों ने शादियां रचाई, होटलों के रेट 12 गुना तक बढ़ गए। ऐसे में ये सवाल उभरता है कि 400 साल क्यों लग गए अमेरिका को पूर्ण सूर्य ग्रहण देखने में। इस सवाल का जवाब जानने से पहले ये जान लेते हैं कि सूर्य ग्रहण लगता क्यों है। दरअसल गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से पृथ्वी और सभी दूसरे ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर 365 दिनों में एक चक्कर लगाती है। चंद्रमा एक उपग्रह है जो पृथ्वी का चक्कर लगाता है। पृथ्वी के चारों ओर एक चक्कर लगाने में चंद्रमा को 27 दिन लगते हैं। चंद्रमा के चक्कर लगाने के दौरान कई बार ऐसी स्थिति बनती है जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है तो सूर्य की रोशनी धरती तक नहीं आ पाती। इसे ही सूर्य ग्रहण कहते हैं। ज़्यादातर सूर्य ग्रहण अमावस्या के दिन होते हैं क्योंकि तब चंद्रमा पृथ्वी के करीब होता है। हर 18 महीने में दुनिया के किसी न किसी हिस्से में सूर्य ग्रहण लगता है, लेकिन पूर्ण सूर्य ग्रहण के लिए सदियों इंतजार करना पड़ता है। वही इंतजार अमेरिका को करना पड़ा है। दूसरा सवाल कि अमेरिका को 400 साल इंतजार क्यों करना पड़ा। nasa के अनुसार ये पूर्ण सूर्य ग्रहण है जो दुर्लभ है। इसके लिए सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी के बीच सटीक संरेखण की आवश्यकता होती है। इस दौरान चंद्रमा सीधे पृथ्वी और सूर्य के बीच आ जाता है, जिससे सूर्य की रोशनी अवरुद्ध हो जाती है। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की कक्षा सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की कक्षा के तुलना में थोड़ी झुकी हुई है, इसलिए ये संरेखण अक्सर नहीं होता है। पूर्ण सूर्य ग्रहण के दौरान आसमान में सुबह या शाम जैसा अंधेरा छा जाएगा, यानी कि मौसम की स्थिति कुछ इस तरीके से बन जाएगी कि ग्रहण के पथ के भीतर दर्शक सूर्य के कोरोना यानी कि बाहरी वातावरण को देख सकेंगे, ये जो आमतौर पर सूर्य की चमक से ढका होता है। क्रक्स ये है कि पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की कक्षा सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की कक्षा के तुलना में थोड़ी झुकी हुई है, इसलिए ये संरेखण बनने में सदियों लग जाते हैं और अमेरिका को 400 साल लगे इस पूर्ण सूर्य ग्रहण को देखने में।
सूर्य ग्रहण चार तरह का होता है। इसमें पूर्ण सूर्य ग्रहण, वलयाकार सूर्य ग्रहण, आंशिक सूर्य ग्रहण और हाइब्रिड सूर्य ग्रहण शामिल है। जब चंद्रमा पूरी तरह से सूर्य की रोशनी को रोकता है, उस समय चंद्रमा की छाया के केंद्र में स्थित क्षेत्र पूर्ण सूर्य ग्रहण देखते हैं। आसमान में अंधेरा छा गया, जैसा कल हुआ। जो लोग पूर्ण सूर्य ग्रहण के रास्ते में होते हैं, उन्हें सूर्य के बाहरी वातावरण की एक झलक भर मिल पाती है, जो आमतौर पर सूर्य के उज्जवल चेहरे के कारण दिखाई नहीं देती है। जब चंद्रमा सूर्य के सामने से गुजरता है लेकिन पृथ्वी से सबसे दूर बिंदु पर ही होता है तो वलयाकार सूर्य ग्रहण होता है। इससे चंद्रमा सूर्य को इस प्रकार ढकता है कि केवल सूर्य की परिधि ही दिखाई देती है, जो रिंग ऑफ फायर जैसा दिखता है। आंशिक सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा सूर्य के केवल एक हिस्से को रोक देता है, जिससे उसे अर्धचंद्राकार आकार मिल जाता है। हाइब्रिड सूर्य ग्रहण को सबसे दुर्लभ प्रकार का सूर्य ग्रहण माना जाता है। यह तब देखा जाता है जब चंद्रमा की छाया दुनिया भर में घूमने के दौरान एक वलयाकार और पूर्ण के बीच शिफ्ट होती रहती है। इस दौरान दुनिया के कुछ हिस्सों में पूर्ण चंद्र ग्रहण दिखता है तो कुछ हिस्सों में वलयाकार सूर्य ग्रहण दिखता है। हर साल दो से पाँच सूर्य ग्रहण हो सकते हैं, जबकि पूर्ण सूर्य ग्रहण हर 18 महीने में केवल एक बार ही लगता है। किसी एक क्षेत्र या स्थान पर सूर्य ग्रहण एक बार दिख जाए तो उसे दोबारा उसी स्थान पर दिखने में करीब 400 सालों का वक्त लग जाता है। यही हुआ है अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा और पूरे उत्तरी अमेरिका के साथ। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.